हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि सभी अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी स्टडी कर रहे होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, खुश होंगे, अच्छे होंगे और हेल्दी होंगे, तभी तो अच्छे से स्टडी कर पाएंगे। ठीक है, तो आज हम करेंगे हमारे time and work के अंदर क्वेश्चंस, मिसलेनियस क्वेश्चंस। हमारा time and work आज कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स। आज हमने जितने भी लेक्चर लगाए हैं उनमें से थोड़ा सा एडवांस अप्रोच के क्वेश्चन करेंगे हर एक लेक्चर के अंदर से, कि किस टाइप के क्वेश्चन भी, मिसलेनियस क्वेश्चन मतलब एडवांस लेवल के क्वेश्चन भी आप इन सब लेक्चर्स को मिला के आपसे पूछ सकते हैं। तो कैसे कैसे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में, देखिए फ्रेंड्स। तो करें आज का लेक्चर स्टार्ट। उससे पहले जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपका कहीं से भी कोई भी लेक्चर मिस ना हो, आपको Time टू टाइम लेक्चर्स की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जैसे ही लेक्चर की नोटिफिकेशन मिल जाए वैसे ही आप लेक्चर देख ले, आपका कोई भी लेक्चर मिस ना हो पाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो करें आज का लेक्चर स्टार्ट। चलिए फ्रेंड देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। देखिए क्वेश्चन देखिए क्या कह रहे हैं, लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे हम क्वेश्चन को फिर करेंगे। A can complete 1/3 of the work in 5 days, मतलब एक काम का कितना हिस्सा, 1/3 पार्ट कितने दिन में करता है, 5 डे में करता है, है ना। यानी कि अगर हम एफिशिएंसी अगर हमें निकालनी हो, यहाँ से हम एफिशिएंसी निकालते हैं ना, एफिशिएंसी का मतलब एक दिन में कितना काम करता है, वही चीज अगर इसको यूनिट्स में अगर कंसीडर कर ले, यूनिट्स कुछ भी हो सकती है, हमें नहीं पता। ठीक है कि 1/3 यूनिट कितने दिन में करता है, 5 दिन में करता है। कौन करता है, ए करता है। ठीक है, तो एक यूनिट कितने दिन में करेगा? अब एक यूनिट मुझे बताइए 1/3 यूनिट से ज्यादा है या कम है? ज्यादा है ना, तो ज्यादा दिन लगेंगे या कम दिन लगेंगे? कम दिन लगेंगे, ज्यादा दिन लगेंगे? कम ज्यादा लगेंगे, ऑब्वियस ही बात है। तो 1/3 यूनिट कितने दिन में कर रहा है, 5 दिन में कर रहा है, तो 1 यूनिट कितने में करेगा, 5 बाय 1/3। डिवाइड कर देते हैं ऐसे इधर आगे, तो कितना हो जाएगा 5 × 3, यानी कि कितने दिन हो जाएंगे आपके पास, 15 डेज में कर देगा। कितने दिन में करेगा काम को, 15 डेज में। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट? ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है ये, नेक्स्ट लाइन देखिए क्या बोल रहे हैं फ्रेंड्स ये, and 2/5 of work in 10 days. तो बी कितने दिन में करता है, B 2/5 of 10 in 10 days. ठीक है, तो बी है वो 2/5, यानी कि अगर 2/5 यूनिट देखे वो कितने दिन में करता है, 10 डे में करता है। तो अगर इसकी 1 यूनिट की बात करें तो 1 यूनिट कितने दिन में करेगा, 10 डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 5/2 हो जाएगा। यानी कि कितने दिन लगेंगे उस काम को करने में, 25 डेज लगेंगे। यानी कि ये क्या आ गया आपके यहाँ से, क्या निकल के आ गया, टाइम निकल के आ गया। क्वेश्चन को स्टार्ट करते तो इधर से ही तो करते हैं, जब हमने अभी तक क्वेश्चन किए, फर्स्ट लेक्चर सेकंड लेक्चर लगाए, तो यानी कि ये उसने और भी डीप में जाके दे दिया क्वेश्चन, फिर उसको आपने क्या बनाना है, टाइम बनाना है। अभी तक तो आपको टाइम बना बनाया दे दिया था उसने। अब ये क्या आ गया पर्सन ए और बी आपके क्या आ गए पर्सन। यहाँ पे क्या निकाला है अभी आपने, टाइम निकाला। ए काम को कितने दिन में करता है, 15 दिन को, एक काम को, ठीक है, पूरे काम को। ये तो 1/3 पार्ट था ना काम का। अब पूरे काम को कितने दिन में करता है, 15 दिन में। बी उसी काम को कितने दिन में करता है, 25 डेज में करता है। टोटल वर्क कितना आ जाएगा, कैसे निकाल सकते हैं टोटल वर्क आप, दोनों का क्या लेते थे आप, एलसीएम। तो क्या आ जाता था आपके पास टोटल वर्क यहाँ से, 75। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। अब हम एफिशिएंसी निकाल सकते हैं, तो एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, यानी कि एक ही एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, 5 यूनिट पर डे।
और बी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी यहाँ से, 3 यूनिट पर डे। यहां तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, अब हम देखते हैं in how many days both A and B together can complete the work. अब दोनों मिलके काम को कितने दिन में खत्म कर देंगे। अब तो बिल्कुल बेसिक वही चीज जो मैं करवा चुकी हूँ आपको पहले वाली। अब एक दिन का काम ए का कितना है 5 यूनिट, बी का कितना है 3 यूनिट्स, तो ए प्लस बी का एक दिन का काम कितना आ जाएगा 5 + 3 that is equal to 8 units आ जाएगा, है ना। तो काम कितने दिन, कितना काम कितना है टोटल 75 यूनिट्स है, तो कितना टाइम लगेगा, तो ए प्लस बी को कितना टाइम लगने वाला है काम को खत्म करने में, 75/8 डेज लगने वाले हैं। यानी कि इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 9 and 3/8 days आपके पास आंसर आ जाएगा। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट। यानी कि यहाँ पे उसने टाइम और वो देने की बजाय उसने क्या दे दिया, पीस ऑफ वर्क दे दिया कि इतने दिन में कंप्लीट कर। क्लियर हुआ कंसेप्ट। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए फ्रेंड, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है हमारे पास। रब कर देती हूँ मैं इसको, ठीक है। मतलब यहाँ पे आपको टाइम खुद से बनाना पड़ गया है ना, तो ये चीजें भी आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या देगा वो हमें, देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A alone can do a piece of work in 6 days। कि ए अकेला उस काम को कितने दिन में करता है, 6 दिन में करता है। यानी कि यहाँ पे अब हमें टाइम दे दिया, ए कितने दिन में काम को करता है, 6 दिन में, यानी कि पर्सन्स यहाँ पे टाइम, वही बी उस काम को कितने दिन में करता है, 8 दिन में करता है। B alone in 8 days, B उसी काम को कितने दिन में करता है, 8 दिन में करता है, ठीक है। अब नेक्स्ट पढ़िए, and B undertook to do it for rate 3200। A and B, sorry A and B दोनों बोला हुआ है, A and B undertook to do it for rate for rupees 3200, यानी कि दोनों के दोनों उस काम को करने के लिए कितने पैसे लेते हैं, 3200 रुपए लेते हैं दोनों उस काम को करने के लिए, ठीक है। अब यानी कि ए और बी को कितना मिल रहा है उस काम को करने के लिए, कितने रुपए मिल रहे हैं दोनों को काम को करने के लिए, 3200 रुपए मिल रहे हैं, ठीक है। अब आगे देखिए क्या कह रहे हैं, with the help of C they completed the work in 3 days। कि ये अब इनको मिल रहे हैं ना पैसे, ए और बी को 3200 रुपए मिल रहे हैं, लेकिन एक बंदे को और लगा लेते हैं, मतलब दो बंदों से काम नहीं चल रहा, वो तीसरे बंदे को और लगा लेते हैं, और तीसरे बंदे की हेल्प से काम कितने दिन में कंप्लीट हो जाता है, 3 दिन में, यानी कि सी को और लगा लें तो A plus B plus C कितने दिन में काम को कर देते हैं, 3 दिन में काम को कर देते हैं। आई चीज समझ यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ से अगर टोटल वर्क निकालें हम तो टोटल वर्क क्या निकल के आएगा, इन दोनों से निकालेंगे तो भी सेम आएगा, इससे निकालेंगे तो भी सेम आएगा, तो कितना आया 24 यूनिट्स आया, ठीक है। तो एफिशिएंसी अगर हम निकालें, एफिशिएंसी मार्कर चेंज कर लेती हूँ मैं एक मिनट, एफिशिएंसी निकाले तो एफिशिएंसी क्या आ जाएगी, ए उसका एक दिन में कितना काम करता है 4 यूनिट, बी काम कितना करता है एक दिन में 3 यूनिट्स, और यहां से देखा जाए तो A plus B plus C कितना काम करता है एक दिन में, 8 यूनिट पर डे। कि तीनों एक दिन में कितना काम कर सकते हैं, 8 यूनिट काम कर सकते हैं। तो हमें बताना है how much is to be Paid to C, कि सी को कितना देना पड़ेगा उन्हें। अब ए और बी को मिल रहा है 3200, वो अपनी तरफ से चाहे 4 बंदे लगाएं तो उनको इस 3200 में से ही देना पड़ेगा सी को हिस्सा। तो हम ये देख लेते हैं कि सी अकेला उस काम को एक दिन में कितना काम करता है, है ना। अब ए और बी एक दिन में कितना काम करते हैं, ए और बी देखिए तो एक दिन में कितना काम करते हैं, 7 यूनिट, और ए बी और सी कितना काम करते हैं, 8 यूनिट। तो अगर हमें सी का अकेले का काम निकालना है, यानी कि सी की एफिशिएंसी निकालनी है, तो सी की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, A plus B plus C efficiency minus A plus B efficiency. तो A plus B plus C की तीनों की एफिशिएंसी कितनी है, 8, और ए और बी की कितनी है, 7। तो कितनी यूनिट आई, 1 यूनिट पर डे I. यहां तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि यहां से देखिए अब टोटल इतना काम, अब टोटल क्या है, 8 यूनिट का काम, यानी कि एक दिन में अगर काम हो रहा है 8 यूनिट का, तो यानी कि यहां से टोटल की बात कर रहे हैं, यानी कि टोटल अगर 8 यूनिट का देखा जाए तो कितना मिल रहा है उनको यहाँ से, क्योंकि आगे हमें और काम भी हमें निकालने की जरूरत नहीं है, और आगे कि यहाँ से हम निकालेंगे कि ये अगर एक दिन का है तो यहाँ से फिर हम 24 से वो सारा प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। अब हमें यहाँ से पता चलेगा कि तीनों को, चाहे वो एक दिन में करे, चाहे 2 दिन में करे, चाहे 3 दिन में करे, मल्टीप्लाई तो इसी को करना है 2 3 3 4 से, ठीक है। तो यानी कि यहाँ से अगर कंपेयर करें हम तो 8 यूनिट की वैल्यू तीनों को मिल रहा है ना, तीनों को कितना पैसा मिल रहा है, 3200, यानी कि 3200 रुपए मिल रहा है, यानी कि 8 यूनिट का पैसा मिल रहा है, कितना मिल रहा है, 3200 रुपए मिल रहा है। तो यानी कि अब सी को अकेले को कितना मिलेगा, सी का शेयर कितना होगा, सी का शेयर कितना होगा, यानी कि 1 यूनिट की वैल्यू कितनी होगी। यही तो रेशो में अगर चीजें हम निकाल रहे हैं तो ये 8 यूनिट का है, ये 3 यूनिट्स का है, ये 4 यूनिट्स का है, ठीक है। तो रेशो की अगर बात करें, ये टोटल अगर 8 यूनिट का है तो यहाँ से ए का कितना पार्ट निकल के आया, 1 पार्ट निकल के आया, तो 1 पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 32/8, that is equal to 400 rupees. किसको देना पड़ेगा, सी को देना पड़ेगा। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन कि सी अगर वो अपनी तरफ से बंदे चाहे कितने लगाए, चाहे 4 बंदे लगा लेते हैं यहाँ पे, तो वो अपनी इसी 3200 में से उनको देना पड़ेगा अमाउंट तो, ठीक है। इन दोनों को मिल रहा है लेकिन वो उनसे काम हो नहीं पा रहा है तो वो और बंदे लगा लेते हैं। अब अमाउंट कहीं और से तो आएगी नहीं, इसी यही मिला हुआ है उनको, इसी में से उनको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। तो यानी कि टोटल अगर तीनों कर रहे हैं तो तीनों की एफिशिएंसी कितनी है, 8 यूनिट की एफिशिएंसी है, यानी कि 8 यूनिट मिल रहा है उनको, किसके लिए, ए और बी को मिल रहा है, कितना मिल रहा है, 3200 रुपए मिल रहा है उसको करने के लिए, काम को करने के लिए। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट, कोई दिक्कत नहीं है। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए फ्रेंड, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी ये भी रफ कर दिया क्या, चलिए अभी देख लो। अभी कुछ और दूसरे लेवल के क्वेश्चन हम लेके आते हैं। क्या है क्वेश्चन के अंदर देखना जरा एक बार, देखिए क्या कह रहे हैं। A takes thrice time as long as B and C together to do the job, यानी कि ए कितना टाइम लेता है, ए बी और सी के कंपैरिजन में थ्राइस टाइम लेता है। अगर यानी कि ये 1 यूनिट का टाइम लेते हैं तो इनको कितना, इसको ये कितना टाइम लेता है, 3 गुना ज्यादा टाइम लेता है। B takes 4 time as long as A and C together to the work, जहां पे बी कितना टाइम लेता है, ए प्लस सी से 4 गुना ज्यादा टाइम लेता है। ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए, if all of the 3 working together can complete the work in 24 days, अगर तीनों मिलके काम करते हैं, तीनों मिलके काम करते हैं तो कितने दिन में काम को खत्म कर देते हैं, 24 दिन में काम को खत्म कर देते हैं। तो हमें बताना है कि A alone will take to finish the job, कि ए अकेला उस काम को कितने दिन में कर देगा। Time दिया हुआ है ना, टाइम। अब अगर उनकी एफिशिएंसी की बात करें, अब मैंने क्या बताया था, एफिशिएंसी टाइम का क्या होता है, रेसिप्रोकल, है ना। तो यानी कि यहाँ पे एफिशिएंसी ए की कितनी आ जाएगी 1, और यहाँ पे एफिशिएंसी बी प्लस सी की कितनी 3, यानी कि ए एक दिन में कितना यूनिट का काम करता है, 1 यूनिट का काम करता है। बी प्लस सी एक दिन में कितना काम करते हैं, 3 यूनिट का काम करते हैं। ठीक है, अब यहाँ से एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, 1 यूनिट बी की, और ए प्लस सी की एफिशिएंसी 4 यूनिट्स। यहाँ तक किसी को दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब मुझे एक चीज बताइए कि यहाँ से आप A plus B plus C की एफिशिएंसी निकालें और यहां से आप A plus B plus C की एफिशिएंसी निकालें, क्या एफिशिएंसी में कोई चेंज होगा? जैसे टोटल वर्क में चेंज नहीं होता है ए और बी की एफिशिएंसी, या तो आप यहाँ से मान लीजिए यहाँ पे आपको ए और बी दिया हुआ है और यहाँ पे भी आपको ए और बी रेशियो दिया हुआ है, यहाँ पे 4:3 दिया हुआ है और यहाँ पे कुछ और मान लीजिए 3:2 दिया हुआ है, तो आपको ये रेशियो बैलेंस करना पड़ेगा पहले चीजें, है ना। हमें नहीं पता किस, ये मैंने वैसे ही ले लिया, एग्जांपल ले लिया। तो यहाँ से ए प्लस बी की एफिशिएंसी आप निकालेंगे और यहाँ से आप ए प्लस बी की एफिशिएंसी निकालेंगे, तो दोनों जगह से एफिशिएंसी 7, यहाँ से 7, यहाँ से 5। अब एफिशिएंसी अलग अलग तो नहीं हो सकती है ना, एफिशिएंसी तो दोनों मिलके, एफिशिएंसी तो सेम रहेगी दोनों की, कि ए की एफिशिएंसी यहाँ भी सेम रहनी चाहिए, यहाँ भी सेम, लेकिन यहाँ 4 है, यहाँ 3 है, तो यानी कि बैलेंस करना पड़ेगा। यहाँ बी की एफिशिएंसी 3 है, यहाँ पे बी की एफिशिएंसी 2 है, तो ये तो है नहीं कि एक जगह पे बी की एफिशिएंसी 3 होगी, एक जगह के बी की एफिशिएंसी 2 होगी। तो एफिशिएंसी को बैलेंस करने के लिए, रेशियो को बैलेंस करने के लिए मैंने क्या बताया था आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शंस के अंदर, आपको बैलेंस करने के लिए, यानी कि यहाँ पे ए को बैलेंस करने के लिए किससे मल्टी, यहाँ पे 7 है, यहाँ पे 5 है, तो बैलेंस करने के लिए टोटल एफिशिएंसी को बैलेंस करने के लिए इसको 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको 7 से मल्टीप्लाई करना, ऐसे ही करते हैं। तो यहाँ पे ए और A plus B plus C की एफिशिएंसी क्या है, ये मैंने वैसे एग्जाम्पल लिया आपको समझाने के लिए जस्ट, ठीक है, इसका कोई लिंक नहीं था इससे, बस मैंने ये समझाया था कि A plus B plus C की यहाँ एफिशिएंसी और यहाँ एफिशिएंसी, तो कोई चेंज तो नहीं होगा। अब यहाँ पे कितनी A plus B plus C की, ए की 1 है, बी प्लस सी की 3 है, तो टोटल कितनी होगी 4। यहाँ पे ए की 1, बी की 1 है, ए प्लस सी की 5 4 है, तो कितनी यहाँ पे 5 यूनिट्स आई। अब यहाँ पे तो 4 यूनिट्स एफिशिएंसी, यहाँ पे 5 यूनिट्स, तो बैलेंस करने के लिए इसको 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको 5 से, तो यानी कि यहाँ पे एफिशिएंसी कितनी आ गई ए की, अब 5 यूनिट्स, और यहाँ पे 5 3 15 यूनिट्स, और यहाँ पे बी की एफिशिएंसी 4 से मल्टीप्लाई किया 16 यूनिट्स, और ए प्लस, सॉरी नीचे नीचे में 4 से मल्टीप्लाई किया तो 4 यूनिट्स, और ए प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी आ गई 16 यूनिट्स। मैं लिख देती हूँ एक बार यहाँ पे, ये बी की एफिशिएंसी है, ये ए प्लस सी की है, ये ए की एफिशिएंसी है और ये बी प्लस सी की। अब देखना ए और बी की एफिशिएंसी को अगर हम देखें तो ए की एफिशिएंसी कितनी है यहाँ से, अगर हम यूनिट्स में बात कर लें टोटल मतलब 20 में से ये 5 है, ये 15 है, ठीक है। तो अगर ए की एफिशिएंसी देखें, ए एफिशिएंसी क्या है 5 यूनिट पर डे है ना, और बी की एफिशिएंसी क्या है 4 unit per day, 4 unit per day. और टोटल एफिशिएंसी कितनी है 20 एंड 20, तीनों की एफिशिएंसी कितनी है A plus B plus C की, A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी है टोटल 20 यूनिट्स। तो यहां से अगर मैं सी की एफिशिएंसी निकालनी है तो सी की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, ए की कितनी है 5, बी की कितनी है 4, plus C is equal to 20, तो सी की एफिशिएंसी कितनी आ गई 11 यूनिट्स आ गई। तो यहां से सी की एफिशिएंसी कितनी निकल के आ गई 11 यूनिट्स पर डे निकल के आ गई। कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत नहीं। अब मुझे एक चीज बताइए कि अब तीनों की एफिशिएंसी कितनी है 20 यूनिट, यानी कि एक दिन में कितना काम करते हैं 20 यूनिट, और काम कितने दिन तक करते हैं 24 दिन तक, तो टोटल काम कितना आ जाएगा, टोटल काम, टोटल टाइम और मल्टीप्लाई एफिशिएंसी, यही तो होता है क्रॉस मल्टीप्लाई करके जो आता है आपके पास। तो टोटल टाइम कितना है 20 डेज, यही तो होता है। अगर आपको टाइम निकालना होता है, एक बार लिख देती हूँ, टोटल वर्क बाय एफिशिएंसी, या एफिशिएंसी निकालनी है तो टोटल वर्क बाय टाइम। तो यहाँ पे हमें क्या निकालना है टोटल वर्क, ठीक है। तो 20 मल्टीप्लाई 24 यानी कि 480 यूनिट्स आ गया। कितना यूनिट्स आ गया 480। हमें क्या बताना है, A alone can do it, कि ए अकेला उस काम को, अब ए का एक दिन का काम कितना है 5 यूनिट, टोटल काम कितना है 480, तो ए अलोन कितने दिन में करेगा ए अकेला 480 बाय 5, इसको काट दीजिए, काटोगे तो कितना आ जाएगा आपके पास 4 9 जा और 4 6 जा, यानी कि कितने दिन में काम को कर सकता है ए अकेला उस काम को 96 डेज में उस काम को कर सकता है। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट, कोई दिक्कत नहीं है। ये थोड़ा सा और एडवांस लेवल का क्वेश्चन था कि इसने किसमें दे दिया, दो दो को बना के दे दिया, डरने वाली बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तीनों की एफिशिएंसी दी हुई है और तीनों का नंबर ऑफ डेज हमें दिया हुआ है, नंबर ऑफ डेज से नंबर ऑफ एफिशिएंसी को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि टाइम से एफिशिएंसी को मल्टीप्लाई कर देंगे, टोटल वर्क आ जाएगा। अकेले अकेले की हमने रेशो में निकाली दी है एफिशिएंसी। जब एफिशिएंसी पता है और टोटल वर्क पता है तो फिर तो आपको पता ही चल जाएगा कि ए अकेला कितने दिन में कर सकता है, बी अकेला कितने दिन में कर सकता है, सी। अगर ए अकेला बी अकेला पूछ ले तो कितने दिन में करेगा, 480 बाय 4 कर देंगे, 4 कर देंगे तो कितने दिन आ जाएंगे 120 डेज आएंगे। सी अकेला पूछ ले कितने दिन में करेगा तो 480 बाय कितना कर देंगे 11 कर देंगे। तो यहाँ से आप किसी की भी टाइम निकाल सकते हैं, किसी की भी एफिशिएंसी निकाल दे, क्वेश्चन कुछ भी दे दे, घुमा फिरा के क्वेश्चन कहीं से कुछ भी दे सकता है, लेकिन आपका बेसिक कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आप हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आपको इतने लेक्चर अटेंड करने के बाद तो I think ये सारी चीजें समझ आ ही गई होंगी कि हमें क्वेश्चन किस तरीके से अटेम्प्ट करने। ठीक है फ्रेंड, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। देखिए फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे हम। 12 man can complete a work in 90 days। कि 12 मैन एक दिन एक काम को कितने दिन में कर सकते हैं, 90 डेज में कर सकते हैं।
एक काम को कितने दिन में कर सकते हैं? 90 डेज में कर सकते हैं। यानी कि अगर हम मान के चलें टोटल वर्क अगर यहाँ से निकालने बैठे हम, पहले इसी को देखिए, अगर एक मैन का एक दिन का काम 1 यूनिट अगर मान लें, एक दिन में कितना काम करता है? 1 यूनिट काम करता है, तो 12 आदमी एक दिन में कितना काम करेंगे? 12 यूनिट करेंगे। और काम चल कितने दिन रहा है? 90 डे चल रहा है, तो काम टोटल काम क्या आ गया फिर आपका? एक दिन का काम 12 यूनिट, 90 डे का काम कितना आ गया? 12 इंटू 90, तो यानी कि टोटल वर्क कितना आया आपके पास यहाँ से? 12 इंटू 90। आई चीजें समझ में? ठीक है, अब आगे देखिए क्या कह रहे हैं। 30 days after they started work, 2 man left, 8 man joined. How many days will it take to complete the remaining work? आपको बताना है कि बचे हुए काम को करने में कितना टाइम लगेगा। अब टोटल काम कितने दिन में हो रहा था? 90 डेज में हो रहा था, है ना। तो अगर आपको निकालना है कि टाइम, अब टोटल वर्क निकालना है, टोटल वर्क कैसे निकालते हैं मुझे एक चीज बताइए। अगर आपको एक आदमी का ही निकालना है, एक आदमी का अगर टोटल वर्क निकालना है, तो एक आदमी की क्या पता होना चाहिए आपको कि कितने दिन काम करता है, यानी कि नंबर ऑफ डेज पता होनी चाहिए, नंबर ऑफ डेज और मल्टीप्लाई उसकी एफिशिएंसी पता होनी चाहिए, तभी तो आप उसका टोटल वर्क निकाल सकते हैं। टोटल वर्क क्या होता है? Total work time multiply efficiency, यही तो होता है, यानी कि नंबर ऑफ डेज पता हो, एफिशिएंसी पता हो। अब आपके पास पहले मिलके कितना काम, कितने आदमी काम करते हैं पहले, यानी कि 30 डेज तक, सॉरी 30 डेज तक सारे के सारे जो कितने हैं बंदे, 12 बंदे, वो सारे के सारे काम करते हैं 30 दिन तक। तो यानी कि 30 दिन तक टोटल काम कितना आ गया अगर देखा जाए तो 30 इंटू 12। जैसे हमने ये किया था 90 डेज का काम कितना है, 12 आदमी कितना काम करते हैं 480, तो यानी कि 30 दिन में 12 आदमी कितना काम करेंगे, 30 इंटू 12 यूनिट्स का काम करेंगे, ठीक है। लेकिन क्या कह रहे हैं, 30 दिन के बाद क्या हुआ, एक प्रोसेस हुई, 2 मैन तो छोड़ के चले गए और 5 मैन ने ज्वाइन कर लिया, तो रिमेनिंग काम को कितने दिन में होगा। अब देखिए ये तो काम हुआ कितने दिन का, 30 दिन का, तो हम मान लेते हैं कि जो रिमेनिंग वर्क है वो कितने दिन में हो रहा है, एक्स डेज में हो रहा है, एक्स डेज में, ध्यान से समझना, एक्स डेज में हो रहा है रिमेनिंग वर्क, यानी कि टाइम तो हमारे पास आ गया। अब हमें क्या चाहिए, हमें क्या चाहिए, नंबर ऑफ मैन और उनका पर यूनिट, यानी कि पर डे का उनका टाइम चाहिए, सॉरी पर डे का उनका वर्क चाहिए, ठीक है। अब हमें ये तो पता है कि हमारे पास आदमी कितने हैं टोटल, 12 आदमी है, एक दिन का काम कितना है, 1 यूनिट हम मान के चले, ठीक है। अब 12 आदमी थे टोटल, अब 12 में से 2 तो चले गए, बच गए कितने, 10, और 8 फिर से आ गए, तो ये हमारे पास टोटल अब पर्सन कितने हो गए, ध्यान से समझना, कितने पर्सन हो गए टोटल, 12 में से 2 चले गए, 18 पर्सन हो गए टोटल। अब 18 आदमी उस बचे हुए काम को कितने दिन में कितने दिन में करते हैं, एक्स डेज में, तो ये टोटल वर्क नहीं आ जाएगा। 18 आदमी काम को कितने दिन में करते हैं, एक्स डेज में करते हैं। Time multiply efficiency, time x days, efficiency मतलब 18 आदमी, 18 आदमी का मतलब 18 यूनिट्स काम। एक आदमी का एक दिन का काम अगर 1 यूनिट है तो 18 आदमी का काम कितना हो जाएगा एक दिन का, 18 यूनिट, और टाइम कितना लग रहा है, एक्स डेज लग रहा है। तो क्या आ जाएगा यहाँ से 18 इंटू आपका कितना आ जाएगा यहाँ से एक्स। I think ये चीज क्लियर हुई होगा आपकी। तो यानी कि टोटल वर्क यहाँ से कितना निकल के आया आपके पास, 30 इंटू 12, ये तो 30 दिन का काम, और बच गए कितने दिन, कितने दिन में कर देगा, हम मान लेते हैं एक्स दिन में काम कंप्लीट हो जाता है। उसके लिए क्या प्रोसेस हुई, 12 आदमी में से 2 आदमी छोड़ के चले गए और 8 आदमी फिर से आगे ज्वाइन कर लिया 8 में, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ गया, यहाँ पे 360 और प्लस यहाँ से कितना आ गया 18x। अब टोटल वर्क यहाँ और यहाँ सेम रहेगा ना, टोटल वर्क में तो कोई चेंज नहीं आएगा, काम तो उतना ही कर रहे हैं, चाहे कितने ही आदमी आ रहे हो, कितने ही आदमी जा रहे हो, चाहे कितने ही दिन काम कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ से अगर बात करें 12 इंटू 90 किसके इक्वल आ गया, 360 प्लस 18x। इसको सोल्व कर दीजिए, कितना आ जाएगा आपके पास, यहाँ से सोल्व करेंगे तो 12 9 जा 1080 is equal to 360 plus 18x। तो 18x is equal to 1080 minus 360। इसको आप माइनस कर दीजिए, माइनस कर देंगे तो आपके पास पूरा का पूरा सोल्व कर दीजिए इसको, और तो कुछ बचा ही नहीं है यहाँ पे। तो कितना आ जाएगा यहाँ पे 720 आ जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 720 बाई 18, तो 18 1 18 4 4, तो यानी कि बचा हुआ काम कितने दिन में कंप्लीट होगा, 40 डेज में कंप्लीट होगा। बचा हुआ काम कितने दिन में कंप्लीट होगा, 40 डेज में। अगर आप वेरीफाई करना चाहते हैं तो वेरीफाई कैसे कर सकते हैं, यहाँ से कर दीजिए 360 प्लस 18 इंटू 40, तो 360 प्लस 720, ये कितना हो जाएगा 1080। यहाँ से भी टोटल वर्क 1080 आया और यहाँ से भी देखा तो टोटल वर्क कितना निकल के आया आपके पास 1080। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट। क्वेश्चन को कैसे भी घुमा फिरा के देखें, बस आपने ये चीज ध्यान रखनी है कि टोटल वर्क क्या होता है, टाइम इंटू एफिशिएंसी, और टाइम दिया होगा, एफिशिएंसी मतलब एक दिन का काम कितना है एक आदमी का, और जितने आदमी दिए उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए। हमने एक यूनिट माना था एक आदमी का एक दिन का काम, ठीक है। तो ऐसे आप मान के कर सकते हैं, सारी चीजें आपकी ऑफिशियली भी निकल आएंगी। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों, चलिए फ्रेंड देखते हैं लास्ट क्वेश्चन है आज का, क्या है लास्ट क्वेश्चन हमारा, ठीक है। देखते हैं अभी क्या है हमारे पास क्वेश्चन के अंदर। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले देखिए, A and B work together to complete the rest of a job in 7 days. However, 37 by 100 of the job was already done. Also, the work done by A in 5 days is equal to the work done by B in 4 days. पहले तो हमें जो चीज दी है वो लिख लेते हैं कि आपके पास क्या है कि बचा हुआ काम, हमें नहीं पता काम कितना है, टोटल वर्क में से जो बच गया है रेस्ट ऑफ the work वो कितने दिन में हो रहा है, 7 डेज में हो रहा है, और कितना काम ऑलरेडी हो चुका है, 37 बाय वर्क ऑलरेडी हो चुका है।
वर्क हो चुका है। यानी कि अगर टोटल काम, अगर यहां से हम मान लें टोटल वर्क अगर 100 यूनिट का है, मान के चले अभी हम प्रूव भी करेंगे इसको कि 100 यूनिट्स का है एक्चुअल में, ठीक है। टोटल वर्क अगर 100 यूनिट्स का है तो वर्क डन हो कितना गया है, कितने यूनिट्स का काम हो गया है, 37 यूनिट्स का काम हो चुका है। तो वर्क बचा कितना है, वर्क बचा कितना है, 63 यूनिट्स बचा हुआ। तो ये 63 यूनिट्स है जो काम, वो कितने दिन में हो रहा है, 7 डेज में हो रहा है। तो हम ये प्रूव भी करेंगे कि 7 डेज में कितना काम हो रहा है, तो उसको यूनिट से कंपेयर करेंगे, फिर हम देखेंगे कि एक्चुअल में काम कितना है। अभी तो हमने काम कितना माना है, 100 यूनिट माना है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं। फिर इसने क्या बोला है कि 5 work done by A in 5 days is equal to the work done by B in 4 days। अब बार बार ये चीजें लिखने की जरूरत है क्या कि ए का 5 दिन का काम किसके इक्वल है, बी के 4 दिन के काम के इक्वल। तो बार बार चीजें लिखने की जरूरत नहीं है, सिंपल हम यही लिख देते कि ए का 5 दिन का काम बी के 4 दिन के काम के इक्वल है। मतलब ए का काम अगर हम कितना मान लें, ए यूनिट मान लें, तो टोटल काम कितना आ गया 5 इंटू ए यूनिट। बी का काम अगर हम बी यूनिट मान ले तो टोटल काम कितना आ गया 4 इंटू बी यूनिट, यानी कि 5A is equal to 4B। आई चीजें समझ, टोटल वर्क तो सेम ही रहेगा हमारे पास, ठीक है। अब यहाँ से अगर देखें, यहाँ से हमारे पास क्या निकल आएगी, एफिशिएंसी, यानी कि ए बाय बी कितना निकल के आ गया 5/4, यानी कि ए और बी का रेशियो कितना निकल के आ गया 4:5, यानी कि ए एक दिन में कितना यूनिट का काम करता है 4 यूनिट का, बी एक दिन में कितने यूनिट का काम करता है 5 यूनिट का। टोटल कितना काम हो रहा है एक दिन में, 9 यूनिट का काम हो रहा है। कितने यूनिट का काम हो रहा है टोटल, 9 यूनिट का। आई चीजें समझ। और टोटल काम कितने दिन में कंप्लीट हो रहा है बचा हुआ, काम कितने दिन में कंप्लीट हो रहा है बचा हुआ, 7 डे में। तो अगर एक दिन में 9 यूनिट का काम हो रहा है तो टोटल वर्क कितना हो गया, वही तो हुआ, ये क्या है एफिशिएंसी और ये क्या है टाइम। एफिशिएंसी इंटू टाइम क्या होता है, टोटल वर्क। तो टोटल वर्क कितना है, नंबर ऑफ डेज, जो बचे हुए काम की बात कर रहे हैं फिलहाल हम, ठीक है। टोटल वर्क जो बचा हुआ वर्क है हमारा, ठीक है, तो वर्क डन इन 7 डेज लिख सकते हैं हम, या work done in 7 days लिख सकते हैं, work done in 7 days. अब एक दिन में कितना काम हो रहा है, 9 यूनिट का काम दोनों कर रहे हैं ना, एक दिन में 9 यूनिट का काम हो रहा है, तो 7 डेज में कितना काम हो जाएगा, 63 काम होएगा, 63 यूनिट्स, यानी कि 7 डेज में एक्चुअल में काम भी कितना हो रहा है, 63 यूनिट्स। और हमारे पास जो हमने 100 यूनिट्स मान के चले थे उसके बेसिस पे भी कितना आया था, 63 यूनिट्स। तो यानी कि यहाँ से वर्क लेफ्ट भी 63 यूनिट्स आया, वहां से भी 63 यूनिट्स आया। तो यानी कि यहाँ से जब हम यूनिट्स में मेजर करते थे एक्चुअल में, जो आपने प्रॉफिट एंड लॉस में देखी होंगी चीजें, रेशियो एंड प्रोपोर्शंस के अंदर जितने भी चैप्टर हमने कवर किए हैं, तो हम क्या मान के चलते थे कि अगर प्रॉफिट इतना है या फिर अमाउंट इतनी आई है, कंपाउंड इंटरेस्ट के अंदर 100 मान के चलते, तो वहां से हम चीजों को कंपेयर करते थे। 63 यूनिट 63 यूनिट के इक्वल आ रहा है, यानी कि टोटल वर्क भी कितना है हमारा, 100 ही चल रहा है। इसका मतलब हमें टोटल वर्क को चेंज करने की जरूरत नहीं है। एक्चुअल में वर्क लेफ्ट यहाँ से भी 63 आया और यहाँ से भी हमारा वर्क कितना है, 7 दिन का जो बचा हुआ है वो 63 यूनिट्स है। आई चीजें समझ, क्लियर हुआ कंसेप्ट। यानी कि अब टोटल वर्क कितना आ गया एक्चुअल में, फिर इसका मतलब 100 यूनिट्स। तो यानी कि अब हमें इसको मानने की जरूरत नहीं है, अब हमने प्रूव भी कर दिया है कि टोटल वर्क है कितना एक्चुअल में 100 यूनिट्स ही है। आई चीजें समझ। अब क्वेश्चन में देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, how many days would be required by the fastest worker to complete the entire work. अब मुझे बताइए कि फास्टेस्ट वर्कर द्वारा काम कितने दिन में हो रहा है? फास्टेस्ट वर्क कौन कर रहा है? ए कर रहा है, बी कर रहा है। बी एक दिन में कितना काम कर रहा है? 5 यूनिट का काम कर रहा है, यानी कि बी ज्यादा काम कर रहा है, तो बी फास्टली काम कर रहा है, इसका मतलब तो बी को कितना टाइम लगेगा काम को करने में? यही तो बोल रहे हैं जो फास्टेस्ट वर्कर है उसको कितना टाइम लगेगा काम को करने में। अब टोटल काम कितना है? 100 यूनिट, तो यानी कि बी कितना टाइम लेगा, बी कितना टाइम लेगा काम को करने में? 100 by 5 that is equal to 20 days. तो यानी कि जो फास्टेस्ट वर्कर है वो काम को कितने दिन में कंप्लीट कर देगा? 20 डे में कंप्लीट कर देगा। ठीक है, यहां से ये पूछने लग जाए कि जो धीरे काम कर रहा है, ठीक है, तो वो कितने दिन में काम को कंप्लीट करेगा? धीरे कौन काम कर रहा है? ए काम कर रहा है, एक दिन में 4 यूनिट का काम करता है, तो 100 यूनिट का काम कितने दिन में करेगा? 25 दिन में। ऑब्वियसली बात है उसको तो टाइम ज्यादा लगेगा, वो स्लोली काम कर रहा है और ये फास्टली काम कर रहा है, ये कितने दिन में काम को फिनिश कर देगा? 20 डेज में। और वो कितने दिन में, ये कितने दिन में काम को फिनिश करेगा? 25 डेज में। ठीक है, इस तरीके से भी क्वेश्चन आपसे घुमा फिरा के किसी भी टाइप से क्वेश्चन पूछ सकता है। मैंने आपको फ्रेंड्स हर टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे करवा दिए हैं time and work के। जितने भी टाइप के क्वेश्चन आपके आ सकते हैं एग्जाम में, वो हर टाइप के क्वेश्चन हमने time and work के कंप्लीट कर लिए। फिर भी आपको लगता है कि हाँ कोई भी डाउट आपका रह गया है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मेल आईडी डाली हुई, आप वहां पे मेल सेंड कर सकते हैं, तो आपकी प्रॉब्लम को 101% रिजोल्व किया जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी फ्रेंड्स। ठीक है, तो कैसा लगा है आज का लेक्चर मुझे आपने कमेंट करके जरूर बताना है। अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स, आपके लाइक से क्या मिलता है? मोटिवेशन मिलती है, मोटिवेशन ही मिलती है और तो कुछ नहीं मिलता है। ठीक है, लेकिन मोटिवेशन किसी के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी होती है, आपके लिए भी मोटिवेशन जरूरी है, हमारे लिए भी मोटिवेशन। आपको मोटिवेटेड हम करते रहेंगे और हमें आप लोग मोटिवेटेड करते रहिए, ठीक है, अपने लाइक से, अपने कमेंट से। ठीक है फ्रेंड्स, तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास लेक्चर की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आती रहे, आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। ठीक है फ्रेंड्स, हम यहाँ पे सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम, जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करें, चाहे वो किसी भी लेवल का एग्जाम क्यों ना हो, चाहे अगर वो बैंकिंग का है या फिर आप HSSC level पे प्रिपरेशन करें, आप SSC पे लेवल पे, CGL पे, चाहे आप किसी भी लेवल पे प्रिपरेशन कर रहे हो, ये क्वेश्चंस हर एक एग्जाम में पूछते हैं फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए चैप्टर के साथ। फिर भी आपका अगर पर्सनल आपका कोई ओपिनियन है तो आप वो भी दे सकते हैं कि कौन सा चैप्टर इसके बाद स्टार्ट करवाना है। ठीक है, नहीं तो हम अपने रिगार्डिंग अपनी कन्वीनियंसी के रिगार्डिंग जितने हमने चैप्टर कवर कर लिए हैं, उसके बाद जो जो चैप्टर बच गए हैं सीक्वेंस में हम चैप्टर कवर करते जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, be safe and be healthy my friend. Thanks for watching the video, see you in the next video.